नमस्कार किसान भाईयों स्वागत है आपका चैनल अगरी आकास पे क्या आप जानते हैं कि आपके भींडी की खेती में एक बार कीट लग जाए तो आपका 25-30% उत्पादन वो कम कर देता है और ऐसा क्या हो कि हमें पहले ही पता चल जाए कि हमारे खेत में कौन से कीड़े बहा सकते हैं तो आज किस वीडियो में आपको भींडी में लगने वाले प्रमुख 5 कीटों के बारे मैं बताने वाला हूं साथ मीं बताने वाला हूं किस कुर्ये ही इनका लक्षण क्या होता है दिखते कैसे हैं और इनको कैसे नियंत्रित किया जाए वीडियो काफी वो है फल छेदक सुंडी इसको साख और फल का कीट भी कहा जाता है यह जो कीट है किसान भाईयों यह जो पौधा विकास कर रहा होता है उस समय उसकी साखा में पौधे की पैदा होता है और इसके जो हमला होता है तो जो प्रभाविस साखा होती है उसकी पत्य जड़ने लग फल जो हो कमजोर होने लग जाते हैं और जहां पे यह रहता है वहां पे अपना मल भी भर देता है जिस्से की जो पौधा है वह सरणने लग जाता है तो अगर आपको इसका हमला अपने खेद में द нашем ग्राइं और शुरू में एक दू ब tänker लें रहा है तो आपको क्या करना चाहिए सबसे पहले आपको उस साखा इस पौधे को नश्ट कर दिना चाहिए अगर एक दो पौधे पे है तो अगर आपके खेत में ज्यादा फैल चुका है एक किसान भीओ आपको लेके आना है इस पाइनोज सैड एक एमेल लेना है और उसके आप फलू बैंडी आमाइड 50 एमेल ले सकते हैं और इसको दो फिल्टर पानी में घोल करके अपनी फसल में डाल सकते हैं और दूसरा सब ज़्यादा परेसान करता है कीट भिंडी फसल में वो है ब्लिष्टर बीटल यह पौजे को जो मुलायम भाग होते हैं जहां से मुलायम पत्तिय निकल रही होती है मुलायम फूल होती है यह फिर जहां से मुलायम फल भी होते हैं वहां पर यह उनको खा लेता है जो बिष्टल बीटल कीट होता है जो आपको इस विखाई दे रहा है यह बहुत ज़्याद नुक्सान करता है मुलायम फल फूल पत् आपको खेद में दिखाई दे रहा है तो सबसे पहले आपको बड़े जो कीडे हैं इनको इकठा कर लेना है और इनको आपको जला देना है या फिर आप इनको मिट्टी में दबा सकती है और अगर आपके खेद में काफी फैल चुका है तो आपको लेकर आना है कारबरील इसको के आ रहे हैं तो चार सेमेल इसको लेकर के दो फेल्टर पाने मिला करके अपने जो खेत है उसमें श्प्रेक कर दीजिए किसान भायो इसके अलाओ जो तीसरी सबसे बड़ी चीज है भिंडी की फसल में वो है चेपा जिसको की माहू भी कहा जाता है चाहे इसको हम चेपा कहें चाहे इसको माहू कहें यह भिंडी की फसल में बहुत जार नुकसान करता है अगर हम बात से इसका अटेक आपको सुरू में कहा दिखता है तो इसका जो अटेक सुरू में आपको नए पत्तों पे नए फलों पे देखा जाता है मुलायम भागों पे यह जो चेपा होता है उ इसमे किसान भाईयों सहित के जैसा जैसे पदार्थ निकलता है और प्रभावित भाग पर पर जो प्रभावित भाग होता है उस पर काले रंग की फनफूद सी जमा हो जादी ता आपको पता चल जाना चाहिए कि यह चेपा यानी माहूर लग चुका है अब इसका नियंटल कै जो फिल्टर पानी मिला करके अपने खेत में इस परेक कर दीजिए ताकि जो यह समस्या है चेपा यानी माहू की आपके खेत में दूर हो जाए और जो चौथी हमारी सबसे बड़ी समस्या है सबसे चौथा सबसे बड़ा कीट है वो है रस चूसक कीट भिंडे की फसल में मो पीली कर देते हैं बाद में पत्या गिर जाती है उत्पादन जो है वो कमजोर हो जाता है उसके उपचार के लिए आप डाय मैथोएट ले सकते हैं 10 एमिल 150 फिल्टर पानी मिला करके इस परेक कर दी दिये यह जो समस्या है वो दूर हो जाएगी और पांचवी जो आखरी चुपता है और उसका रस चूफ लेता है और इसके प्रकॉप से जो पत्य होते हो सफेद रंग के धब्बे बन जाते हैं और बाद में पत्या गिर करके मुड जाती है अगर इसका हमला आपको खेट में दिखाई दे रहा है तो इसके लिए किसान भईयों आपको लेके आना है प्रोपो जाइल दस इसी को जडरुवत की हिसाब से आपको जिस तड़िये खेट में टेक हुआ है उसी हिसाब से आप उसको खेट में इस परे कर दीजिए लाल मकडी की जो समस्या है वो दूर हो जाएगी तो किसान भीयों यह थे भिंडी में लगने वाले प्रमुख प भन्निवाद